तो ये है ICH और ये है MCH और ये है PCH और ये है SOC। अब इन चारों में ये दो जो बॉलिंग आईसी है, ये ये दो रिफ्लो करके बन जाता है। ये देखो, ये है ICH और ये है MCH, ये देखो ये दोनों बन जाता है। पर PCH और SOC reflow करके एसएमडी मशीन से क्यों नहीं बनता है, क्यों नहीं बनता है, यही बात है। तो देखो थोड़ा सा करीब आ जाओ, तो देखो एक चीज, एक, एक चीज आप फॉलो करो, इसमें जो बॉल है इसका डिस्टेंस और गैप देखो, और ये है ICH, इसको अगर आप रिफ्लो करते हो तो एक के साथ जुड़ने का चांस बहुत कम है, इसलिए ये बन जाता है अगर इसी से दिक्कत आता है तो। पर इससे क्या होगा, ये है SOC, इसका जो बॉल्स है ये इतना नजदीकी है, पास पास है, इसको आप रिफ्लो करोगे एसएमडी मशीन से और PCH भी, तो ये नहीं बनेगा।